पर दोस्तों स्वागत आपका एक्जाम रो में, यहां पर हम लोग बात करते हैं, आप लोग पता होगा एक वैकंसी आई हुई है आपकी GDS की, आपको पता होगा Indian Post यानि कि आपका डंक विभाग में आपकी ग्राम डांक सेवक की वेकेंसी आई हुए है दोजर बाइस के लिए और यहाँ पर काफी अच्छी वेकेंसी बताई जा रही है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 38,926 वेकेंसी है यह आपने हल जगा देख लिया हुगा आपकी लगबग यहाँ पर 38,926 वेकेंसी आई इसके बारे में इस अलेकर एक बहुत जरूरी सूचना देना चाहूंगा कि आप लोगों को इस फॉर्म को भढ़ना चाहिए या नहीं भढ़ना चाहिए क्योंकि इसका बहुत बड़ारी coefficient आप लोग को यह भढ़ना क्यों नहीं चाहिए और अगर जो भढ़ रहे हैं उन्हें भढ़ना क्यों चाहिए तो इस बार में पूरा आपको बताऊंगा इस वीडियो में एंट तक जरूर देखना ठीक है तो अब इस form को आप लोगों को भढ़ना चाहिए या नहीं भढ़ना चाहिए उसके बारे में आपको जरूर बताऊंगा ठीक है अगर आप लोग ने दसवी कर रखी है और अच्छे परसंटेज से कर रखी है मतलब कि आपने 80 परसंट या 90 परसंट से आपने कर रखी है तो आप लोग इस form को जरूर भरिए क्योंकि यहाँ पर जो है अगर आप यहाँ परसंटेज है तो आपका यहाँ पर सेलेक्शन बिलकुर नहीं हो सकता यह मैं गैरेंटी के साथ दे सकता हूँ आपको क्योंकि यहाँ पर जो है आपी जो कट आफ जाती है बहुत जादा हाय जाती है आप लोग प्रीवेस एर भी देखोगे बहुत जादा कट आफ और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा वेकेंसी भी बहुत कम है आपको लगना है 38,000 वेकेंसी है पर दोस्तो 38,000 वेकेंसी जो है कोई केवल एक राज्य में नहीं है पूरे भारत में है यानि कि पूरे आल ओवर इंडिया में है तो यह आप लोग देख लीजे 28 राज् वो डिवाइड होती चले जाएंगी तो उससे भी यहाँ बहुत परक परेगा वेकेंसी में तो यहाँ पर जिसके परसेंटेज जो है 90 से अबव है उनके यहाँ पर चांसे हैं कि वो उनका यहाँ पर सेलेक्शन हो जाएगा क्योंकि उनकी कट आफ काफी कम जाती है जो है दिव्यांग है तो यहाँ पर वो बच्चे जरूर अप्लाय करें अगर उनकी कम परसेंटेज है पर SCST की भी यहाँ बहुत ज्यादा कट आफ जाती है और मैं आपको बता चाहूंगा यहाँ पर करीब SCST की भी 85% से उपर ही जाती है तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ज्या ागे चाह है तो इन दोनों केटेगरी में आप लोग देख सकते हो ब्रांच पोस्टमास्टर एक वेकेंसी है आपके डूसरी पोस्य पोस्त है तो यहाँ पर आपको ब्रांच पोस्टमास्टर होगा हुसका जो आपका सैलерм है आपका 12,000 उनकी से वक 12,000 उनकी कब बहुत ज् इससे आपको काफी दिक्कत हो सकती है अगर आपको अपना शहर मिलता है तो तब आप तोड़ा पायदे में रह सकते हैं उसके साथ ही जॉब काफी हार्ड जॉब है क्योंकि आपको डिलीवरी भी करनी पर सकती है ठीक है स्टैंप बीस में लगाए जाते हैं और आपको जो होती है होम डिलीवरी करनी परती है आपको जो पोस्टल होती है उनकी जो डांक होती है उनको आपको होम में मतलब घरों में जाकर उनकी डिलीवरी करनी परती है ठीक है और साथ ही अगर आपको लोकल लेंग्वेज नहीं आती साइकल चलाने आपको आने चाहिए क्योंकि यहाँ पर आपको साइकल दी जाएगी उससे ही आप लोग यहाँ पर पोस्ट जो होंगे आपना डिस्टिब्यूट करेंगे हल जगह उनको आप जाएंगे तो साइकल से ही जाएंगे तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ यहाँ पे आपकी तीन वेकेंसी है ब्रांच पोस्ट मास्टर, असिस्टन ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाक सेवक्टी और मैं बता चुका हूँ ब्रांच पोस्ट मास्टर की यहाँ पे सैली 12,000 रहेगी और आपकी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मार्च की आपकी सैली रहेगी 10 जा तो आप लोग पैसला है आप लोग को क्या करना है आप लोग समझदार है ठीक है यहाँ पे कोई मैं मैं सच्चा ही बता रहा हूँ इस जॉब की ठीक है और 18 साल से लेकर 40 साल तक एज लिमिट यहाँ पर रखी गई है दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है यहाँ पे दो मैंसे लेकर 5 जून तक आप लोग अप्लाय कर सकते हैं आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पर देख रह है तो वहाँ पर लेंग्विज आपको तेल गुआ आनी चाहि है असामी आनी चाहिए तो जहां कि जो लोकल लेंग्विज भोइन की आपको आना चाहिए अग trouvé कर लें में केवल 60 vacancy है 60 vacancy केवल दिल्ली में तो यहाँ पे जो हिंदी बोलते हैं उनको बहुत ज़्यादा problem हो जाएगा और other language नहीं जानते हैं उनको बहुत ज़्यादा कम है वहाँ पे तो आपका 95% से उपर ही मेरे साफ से cut off जाना चाहिए तो यहाँ पे because आप लोग previous year की cut off देखोगे तो वो भी इतनी ही गई है तो यहाँ पे इस समय जो है आप लोग पता है कि हमारे देश में unemployment कितना है और लोग यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा apply करते हैं क अगर आप लोग general OBC से हो अपने 100 रुपे आप लोग खर्च करना चाहते हो तो आप लोग कर सकते हो आपकी मर्ची है पर लेकिन आपके हैं पर selection होना नाम मुंकिन है वहीं आपका SCST से तो आप लोग apply कर सकते हो वाई से 80 प्लस आपके ST की भी जाती है SCST की हाँ अगर आप दिव्यांग हो यानि की PWD से हो तो आप लोग जो है चरूर apply करेगा भली आपके 40% क्यों ना हो क्यों आपकी job है लगपाग पकी है तो यहाँ पर जो है इस तरीके से रखा गया है दसी मांगा गया है maths और आपका English आपका होना चाहिए तोस्तों यह बड़ी update थी आपके लि ठीक है और यह job बहुत हार्ड है बहुत ही ज्यादा हार्ड जॉब है इसके साथ आप लोग मुझे नहीं लगता कि आप लोग कोई अधर एक्जाम की तैयारी कर सकते हो बिकॉस यहाँ पे mail delivery की job है mail deliver करने जाओगे आप लोग जब मेल delivery करने जाओगे तो बहुत ज़्याद हार्ड जॉब है लड़कियों के लिए बहुत ही हार्ड जॉब है यह तो मैं उनसे यहीं कहूंगा अगर आप लोग अधर एक्जाम की तैयारी कर रहे हो एससे एम्टियस आप बैंक की कर रहे हो तो यहाँ पे आप लोग वो जो नौकडी है वो ज्यादा बहतर है आप यहा होता है कि आप लोग GDS बनते हो उसके बाद आप लोग MTS बनते हो요 जो आपका multitasking staff होता है वो बनते हो करीब आपके पांस इस के बाद आप लोग बनते हो पोस्ट में उसके लिए भी आप लोग 5 साल का गैप होना चाहिए आप लोग GDS के 5 साल बार नहीं कि आप GDS की जब नौकरी करती हो 5 साल का आपके पास जो होता है एक्सपिरियंस हो जाता है उसके बाद आप लोग MTS और Postman के लिए अपलाए कर सकते हो ठीक है उसके बाद आप लोग पोस्ट में के लिए अपलाए कर सकते हो ठीक है अगर आप लोगों ने आप लोगों ने है आप लोग 40-50 सेया तक आपको यहां पर सैलनी मिल जाएगी Postal Assistant में आपको GDS में मिलती है आपको केवल 12,10 सैलनी मिलती है तो यह आप पर डिपेंड करता है आप लोग कैसे इस तरीके से लेते हो 5 साल अगर आप लोग यहां पर GDS की जो सर्विस कर लेते हो तो उसके बैल आइकन दबा लेना और इसी तरीके के और वीडियोस पाने के लिए हमारे संग जुड़े रहे है धन्यावा वीडियो देखने के लिए